Dear teachers, PFMS पर कई साथियों के साथ ये समस्या आ रही है कि वो जो आप expenditure बना के सबमिट तो कर देते हैं, लेकिन अप्रूवर आईडी पर जब जाते हैं तो वहाँ पर बैक के अलावा कोई ऑप्शन नहीं मिलता। तो किस तरह से अप्रूव करें या रिजेक्ट करें, आगे की प्रोसेस नहीं हो पा रही है। तो इस वीडियो में उसी का समाधान देने वाले हैं, बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए सबसे पहले इस पोर्टल पर आकर लॉगिन करते हैं एजेंसी डाटा ऑपरेटर आईडी से। ऑपरेटर आईडी के इंटरफेस पर आ जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको जाना है एक्सपेंडिचर्स पर क्लिक करना है। उसके बाद मैनेज पर क्लिक करेंगे। यहाँ से अपनी स्कीम सेलेक्ट कर लेंगे यूपी वन वन थ्री। उसके बाद सर्च पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखेंगे आपके बनाए हुए सारे expenditure शो हो जाएंगे। कुछ आपके अप्रूव्ड हो चुके होंगे, कुछ यहाँ पर सबमिटेड शो करेंगे जो अप्रूव होने में प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ पर जो सबमिटेड शो कर रहा है उसके लेटर ऑफिस ऑर्डर नंबर जो ब्लू कलर का आ रहा है, इस हाइपर लिंक पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज पर उस expenditure की डिटेल ओपन हो जाएगी। स्क्रॉल करके सबसे नीचे आ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप सबमिट कर चुके हैं तो यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा बैक के अलावा। अब आपको चलना है एजेंसी डाटा अप्रूवर आईडी से लॉगिन करना है। यहाँ पर एजेंसी डाटा अप्रूवर आईडी के इंटरफेस पर आ जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करना और एक्सपेंडिचर्स पर क्लिक करना है। उसके बाद मैनेज पर क्लिक करेंगे। यहाँ से अपनी स्कीम सेलेक्ट कर लेंगे यूपी वन वन थ्री और सर्च पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर वो expenditure शो होगा जो आपने सबमिट किया होगा। उसके यहाँ पर हाइपरलिंक जो ब्लू कलर का आ रहा है लेटर ऑफिस ऑर्डर नंबर, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर उस expenditure की डिटेल ओपन हो जाएगी। स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर देखेंगे ऑप्शन मिल रहा है अप्रूव और रिजेक्ट, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिल गया है। कभी कभी क्या होता है सिस्टम की प्रॉब्लम की वजह से या नेटवर्क की या जो पोर्टल वगैरह काफ़ी बिजी चल रहा है इन दिनों, क्योंकि इकतीस मार्च लास्ट डेट है इस पर वर्क कंप्लीट करने की, तो इसलिए कभी हो जाता है। तो अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन ओपन हो चुका है। अगर आप इसे अप्रूव करना चाहते हैं तो इस बॉक्स में लिखेंगे अप्रूव्ड और अप्रूव पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका ये पीपीए जनरेट हो जाएगा। डाउनलोड करके आप बैंक में जमा करिए, पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। अगर आपको लगता है ये बाई चांस गलत बन गया हमारा, तो आप इसे रिजेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर लिखिए रिजेक्टेड और रिजेक्ट पर क्लिक कर दीजिए। आप दोनों ऑप्शन यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पर आ गया सक्सेसफुली सेव्ड फॉर रिजेक्टेड, ये रिजेक्ट हो चुका है। अब जब आप डाटा ऑपरेटर आईडी पर जाएंगे तो वहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा एडिट वाला। चलिए फिर से चलते हैं डाटा ऑपरेटर आईडी पर। उसका नीचे स्क्रॉल करके फिर से आपको आ जाना है, एक्सपेंडिचर्स पर क्लिक करना है। उसके बाद मैनेज पर क्लिक करेंगे। यहाँ से स्कीम चुनने के बाद सर्च पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं वो expenditure शो करेगा जो रिजेक्ट किया गया है। यहाँ पर लिख के आ रहा है रिजेक्टेड, इसके हाइपर लिंक जो ब्लू कलर का आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये डिटेल ओपन हो जाएगी। स्क्रॉल करेंगे, नीचे आ जाएंगे।
अब यहाँ पर देखिए कि एडिट वाला ऑप्शन मिल चुका है, इसे एडिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आप इसे करेक्ट भी कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे दूसरे मद के लिए खर्च कर सकते हैं, आपको लगता है ये गलत हो गया था बाई चांस हमसे। और दूसरी बात यह है आप इसे रिमूव भी कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, यहाँ पर देखेंगे जो आपने स्कीम कंपोनेंट ऑलरेडी सिलेक्ट किया होगा इस पर टिक करेंगे और यहाँ रिमूव पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे यहाँ पर रिमूव पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे ये जो है रिमूव हो चुका है। जो मेन कंपोनेंट था, अभी जो पहले देख सकते थे वहाँ पर जो टोटल अमाउंट था वो ब्लॉक था, आप उसे एडिट नहीं कर सकते थे उस अमाउंट में। अब आप इसे एडिट कर सकते हैं, अमाउंट में भी, अमाउंट भी बदल सकते हैं क्योंकि वो रिमूव हो गया है। अभी भी आप दूसरे कंपोनेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं हमें ये expenditure नहीं बनाना है तो यहाँ पर क्या करें, बैक पर क्लिक कर देंगे। बैक पर क्लिक करते हैं यहाँ पर यह इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अगर आप नया expenditure बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड न्यू expenditure. यहाँ पर क्लिक करके देख लेते हैं क्या वो लिमिट वापस आई जो अभी हमने रिजेक्ट कर दिया। चलिए क्लिक करते हैं, यहाँ से स्कीम सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं वो लिमिट हमारी वापस आई, क्योंकि जो दो सौ रुपये थे expenditure बन चुका था तब हमें लिमिट बच रही थी छियालीस सौ तेईस रुपये, लेकिन अब वो दो सौ रुपये की लिमिट वापस आ गई। अब जोड़ के अड़तालीस सौ तेईस रुपये होगी, क्योंकि वहाँ पर जब आप देख रहे थे अड़तालीस सौ तेईस रुपये, वो वहाँ पर दो सौ रुपये ऐड हुए थे, लेकिन जैसे ही मैं expenditure डन कर देते तो लिमिट कट जाती, तो छियालीस सौ तेईस रुपये रह जाती। जैसा कि हमारा पहले वहाँ पर अप्रूवर आईडी पर पहुँच चुका था तो लिमिट हमारी कट चुकी थी, छियालीस सौ तेईस रुपये बच रही थी, लेकिन यहाँ पर अब वापस हमारी आ चुकी है अड़तालीस सौ तेईस रुपये। अब इस तरह से आप किसी भी बने हुए expenditure को रिमूव भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं और उसे जो कटी हुई लिमिट है वापस भी ला सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं, जिसे कहना बोलते हैं। तो आसानी से ये वर्क कर सकते हैं। अगर आप फिर से एडिट करके सबमिट करना चाहें, फिर अप्रूवर आईडी पर जाके उसे पीपीए भी जनरेट कर सकते हैं। इस वीडियो में आपने सारी चीज़ें सीख ली होंगी, आप expenditure के साथ ये सारे काम कर सकते हैं, आपके केस में जो भी पॉसिबल हो।